साथियों नमस्कार और आदाब। कला, संस्कृति और साहित्य के इस नए मंच पर एक बार आपका पुनः स्वागत है, अभिनंदन है। साथियों, hindi कविता के सशक्त हस्ताक्षर, साठोत्तरी कविता और जनवादी कविता के लोकप्रिय कवि सुदामा पांडेय धूमिल की ये पंक्तियाँ, जिसे कहा जाता है कि उन्होंने बीमारी की हालत में इस कविता को अपने छोटे भाई से कह के लिखवाया था। इस कविता में शब्द और अक्षर किस तरह से कविता बनते हैं और उन अक्षरों के बहाने आदमी और आदमी के नस्ल को पढ़ने और समझने की बात कही गई थी। शब्द किस तरह कविता बनते हैं इन्हें देखो, शब्द किस तरह कविता बनते हैं इन्हें देखो, अक्षरों के बीच गिरे हुए आदमी को पढ़ो। क्या तुमने सुना कि यह लोहे की आवाज़ है या मिट्टी में गिरे हुए खून का रंग? लोहे का स्वाद लोहार से मत पूछो, उस घोड़े से पूछो जिसके मुंह में लगाम है। धूमिल की यह कविता हिंदी कविता संसार की एक महत्वपूर्ण कविता है। उसी कविता के तर्ज पर मैं भी एक छोटा सा गीत, छोटी सी कविता अक्षरों के और अक्षरों के बहाने आज के इंसान किसमें कितनी सामाजिकता है, किसमें कितनी सार्वजनिकता है, कौन कितना स्वार्थी है, कौन कितना परमार्थी है, किसकी ज़मीन में प्यार है और किसकी ज़मीन में सिर्फ उष्णता और गर्मी ही भरी हुई है, उसी को रेखांकित करते हुए एक गीत जो मेरी स्वरचित है मैं आपके बीच में प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। मैं लिखता हूँ फिर पढ़ता हूँ, मैं लिखता हूँ फिर पढ़ता हूँ, उसके बाद ही कुछ लिखता हूँ। मैं लिखता हूँ फिर पढ़ता हूँ, उसके बाद ही कुछ लिखता हूँ। इस लिखने पढ़ने के ही धुन में, इस लिखने पढ़ने के ही धुन में अक्षर अक्षर खूब पढ़ा हूँ, अक्षर अक्षर खूब पढ़ा हूँ। शीत अशीत है किस किस में, भीतर तक घुसपैठ किया हूँ। तोल तोल कर बोल बोल कर सबका मैं संधान किया हूँ, सबका मैं संधान किया हूँ। कौन खुरदुरा कौन है चिकना, कौन खुरदुरा कौन है चिकना, एक एक को खूब पढ़ा हूँ। तभी तो मैं खुलकर कहता हूँ, तभी तो मैं खुलकर कहता हूँ, अक्षर अक्षर खूब पढ़ा हूँ, अक्षर अक्षर खूब पढ़ा हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।